हेलो गाइस, आज के इस वीडियो में हम लोग N C E R T eleventh, N C R T eleventh chapter number eighteen body fluid and circulation का एक टॉपिक करेंगे, जो कि यहाँ से क्वेश्चन बार-बार पूछे जाते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन यही पूछा जाता है कि सर्कुले-, सर्कुलेटरी सिस्टम किसने डिस्कवर्ड किया था, तो उस साइंटिस्ट का नाम पूछा जाता है, तो विलियम हार्वे। विलियम हार्वे ने सर्कुलेटरी सिस्टम को डिस्कवर्ड किया था। काफ़ी बार ये क्वेश्चन पूछा गया है, अलग-अलग entrance exam में क्वेश्चन ये पूछे जाते हैं। तो ये extracellular circulation आज हम लोग देखेंगे और intracellular circulation देखेंगे। ये देखिए, ये extracellular circulation है, ये intracellular circulation है। फिर उसके बाद बॉडी फ्लूइड एंड circulation, ये पूरा कंप्लीट स्लाइड देखेंगे। जहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं वहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, ए, मतलब मार्कर से हेडलाइन बना देंगे, तो वहाँ से क्वेश्चन पूछे भी गए हैं। जैसे extracellular circulation को इंट्रा, इंटरसेलुलर भी कहते हैं, या extracellular दे सकता है या फिर intercellular, I N T E R inter C E double L U L A R, intercellular circulation भी दे सकता है। तो extracellular दे या intracellular, दोनों एक ही हैं। Extracellular intracellular का मतलब मीन्स होता है, एक्स्ट्रा मीन्स बाहर और सेलुलर मीन्स सेल्स। ये देखिए लिखा गया है, this type of circulation is seen in higher animal like humans. इस टाइप का circulation किसमें देखा जा, जाता है, हायर एनिमल्स में, जैसे ह्यूमंस में। Pressure difference between artery and the cells membrane, ये देख लीजिए, ये आर्टरी दी गई है, ये आर्टरी बनाई गई है, and between artery and the cell membrane, और ये सेल मेम्ब्रेन है। सेल मेम्ब्रेन में कार्बन डाइऑक्साइड का डिफ्यूजन आके यहाँ होगा और यहाँ पे आर्टरी में ऑक्सीजन होगा, आ-, ऑक्सीजन का डिफ्यूजन यहाँ पे होगा, किसमें, सेल मेम्ब्रेन में। तो ऐसे ये चलेगा। नेक्स्ट जो होगा intracellular. Intracellular का मीन्स क्या होगा, intracellular का मतलब intra means within, W I T H I N within, और सेलुलर मीन्स सेल, तो सेल्स के बीच में ही होगा, क्या होगा, circulation. This type of circulation happens inside the cell. ये देखिए, जैसे ये सेल है तो इसी के बीच में क्या होगा, circulation होगा। It is seen in unicellular organism और लोअर ऑर्गेनिज्म। ये यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म में होता है या लोअर ऑर्गेनिज्म लाइक पैरामीशियम, जैसे पैरामीशियम में। तो ये आपका हो गया intracellular, extracellular, और ये पूरी कंप्लीट ये स्लाइड जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट है, यहाँ से काफ़ी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। जैसे देख लीजिए, ये डिवाइड कर दिया गया intracellular circulation में और extracellular circulation में। Intracellular circulation को साइक्लोसिस कभी भी पूछ लेगा क्वेश्चन, और पूछा भी गया कि साइक्लोसिस टाइप circulation किस में पाया जाता है, तो डायरेक्ट आप पैरामीशियम ऑप्शन में रहता है, पैरामीशियम ऑप्शन लगा सकते हैं। Para M A C I U M paramecium, ये प्रोटोजोन्स होते हैं। पैरामीशियम कौन को इस ये होते हैं, ये प्रोटोजोन्स होते हैं। तो intracellular circulation किस में पाया जाएगा? ऑल यूकैरियोटिक सेल, जितने भी यूकैरियोटिक सेल होते हैं, जैसे फंजाई होते हैं, प्रोटोजोन्स होते हैं, ह्यूमन सेल्स होती है, ये यूकैरियोटिक सेल्स होती हैं, और फंजाई, एनिमल, ये सभी इंक्लूडिंग प्रोटोजोआ, जितने भी प्रोटोजोआ होते हैं जैसे इग्लिना, इग्लिना, पैरामीशियम, फिर ये सभी प्रोटोजोन्स हैं। तो ऑल यूकैरियोटिक सेल्स में और प्रोटोजोन्स में intracellular circulation होता है, ये एकदम आप नोट डाउन कर लीजिए। Extracellular circulation या इंटरसेलुलर circulation एक ही होता है। तो extracellular circulation किस में पाया जाता है, ये देखिए। अगर extracellular circulation में वाटर circulation की बात कर देगा, कि ऐसे क्वेश्चन पूछेगा कि वाटर circulation किस में पाया जाएगा, तो पोरीफेरा, पोरीफेरा में कौन सा आता है, स्पंज और सिलेंट्रेटा, ये दो फाइलम में वाटर circulation पाया जाता है। नेक्स्ट में प्लेटी हेलमिन्थीज, ये सब extracellular circulation में आता है, इंटरसेलुलर circulation, क्योंकि इसका जो circulation होता है इंटर दो सेल के बीच में होता है circulation, तो इसीलिए इसको extracellular या इंटरसेलुलर circulation बोलते हैं। तो कभी क्वेश्चन पूछा भी गया है कि पैरेन्काइमल फ्लूइड circulation किस में पाया जाता है, तो प्लेटी हेलमिन्थीज में। ये देखिए पैरेन्काइमल फ्लूइड circulation, और ये तो काफ़ी बार क्वेश्चन पूछा गया कि स्यूडोसिलोमिक फ्लूइड circulation किस में पाया जाता है, तो एस्केलमिन्थीज में। स्यूडोसिलोमिक फ्लूइड circulation किस में पाया जाएगा, तो एस्केलमिन्थीज में। काफ़ी बार क्वेश्चन पूछा गया है, और आप लोग ये नोट डाउन जरूर करें और प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और लाइक ज़रूर करें। वीडियो को लाइक अगर आप करेंगे तो फिर मोटिवेशन काफ़ी अच्छा लगता है और वीडियो बनाने का अच्छा अच्छा मन भी करता है। तो आप लोग वीडियो को शेयर करें, लाइक करें और सब्सक्राइब करें। ये देखिए नेक्स्ट चलिए, ब्लड circulation किस फाइलम से शुरू होता है, तो एनिलिडा से। एनिलिडा से ये भी क्वेश्चन पूछा गया था एक बार कि ब्लड circulation किस फाइलम से शुरू होता है, तो एनिलिड से, एनिलिडा से। तो एनिलिडा के बाद आर्थ्रोपोडा, आर्थ्रोपोडा के बाद मोलस्का, मोलस्का के बाद इकाइनोडर्मेटा, इकाइनोडर्मेटा के बाद हेमिकार्डेटा, हेमिकार्डेटा के बाद कार्डेटा। तो इन सभी में ब्लड circulation होता है। और यहाँ पे तो वाटर circulation होता है इस दो फाइलम में, पोरीफेरा सिलेंट्रेटा में। और पैरेन्काइमल फ्लूइड circulation किस में होगा, प्लेटीहेलमिन्थीज में। स्यूडोसिलोमिक फ्लूइड circulation किस में होगा, तो एस्केलमिन्थीज में। और ब्लड circulation किस में होगा, तो Annelida, Arthropoda, Mollusca, Echinodermata, Hemichordata, Chordata. ये देखिए, ये भी क्वेश्चन एक बार पूछा गया था कि blood is the most commonly used body fluid by most of the higher organism. ऐसे क्वेश्चन पूछा गया था कि most commonly used body fluid by most the higher organism Including humans for the transport purpose invertebrate another body fluid lymph also help in the transport of certain substance. तो ये पूछा गया था कि सबसे बेस्ट बॉडी फ्लूइड circulation में क्या यूज़ किया जाता है, क्या यूज होता है, तो वो ब्लड होता है। और ब्लड के सिवा भी ये ब्लड के सिवाय क्या होता है ट्रांसपोर्ट इनवर्टिब्रेट में, ये देखिए यहाँ से आप पढ़िए, इनवर्टि इनवर्टिब्रेट में, इनवर्टिब्रेट नहीं वर्टिब्रेट में अनदर बॉडी फ्लूइड कौन सी होती है, लिम्फ होती है, जो हेल्प करती है ट्रांसपोर्ट ऑफ सर्टेन सब्सटेंस को एक जगह से दूसरे जगह ले जाने में। तो ये आपकी कंप्लीट वीडियो हो गई। ऐसे छोटी-छोटी वीडियो आप लोग को डेली मिलती रहेगी। तो ये आप आई होप आपको वीडियो अच्छा लगे होगा, तो आप वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you.